नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? Welcome to cooking simplified. आज मैं बनाने वाली हूँ मूंगफली की पोली या shenga holige जो हम कन्नड़ा में बोलते हैं। तो ये बहुत ही हेल्दी डेजर्ट है जो हम लोग गेहूँ के आटे में बनाते हैं, जिसमें रोस्टेड मूंगफली रहती है, jaggery या गुड़ रहता है और घी के साथ खाते हैं। ये स्वादिष्ट होने के साथ साथ बहुत हेल्दी है ये रेसिपी। तो चलो स्टार्ट करते हैं क्विकली। डो बनाने के लिए पहले लिया है मैंने एक कप आटा, गेहूं का आटा लिया है। फिर आधी कटोरी, उसी कटोरी में ना आधी कटोरी cheroti rawa लिया है मैंने। cheroti rawa मतलब ये नॉर्मल रवा से भी ना बहुत बारीक रहती है, और आधी कटोरी maida. तो ये डालेंगे। उसके बाद थोड़ा सा ही नमक डालेंगे, वन फोर्थ टीस्पून, और उसको ड्राई मिक्स करेंगे। कई लोग इसको पूरा maida से भी बनाते हैं तो वो भी अच्छी बनती है। तो अभी हम लोग एक चम्मच घी डालेंगे और उसको अच्छे से पहले मिक्स करेंगे। नीड करने से पहले उसको अच्छे से पहले मिक्स करेंगे हम लोग ऐसा। इससे ना आटा बहुत अच्छा भीगता है। थोड़ा सा घी ज़रूर डालिए आप। और अभी ना थोड़ा थोड़ी पानी डाल के आप आटा भिगाइए। और इस आटे का कंसिस्टेंसी जो रहती है ना, वो जो हम नॉर्मल रोटी का आटा या चपाती का आटा जो हम लोग हर दिन बनाते हैं बिल्कुल वैसा रहता है, मीडियम कंसिस्टेंसी का, एकदम पतला या एकदम गाढ़ा नहीं रहता। तो बिल्कुल बिना टेंशन के आप आटा भिगा दीजिए इसका, लेकिन पानी थोड़ा थोड़ा डाल के ही भिगा दीजिए अच्छे से मसल के बिल्कुल, क्योंकि आटा अच्छा बनेगा ना तभी आपका पोली अच्छा बनेगा। तो इम्पॉर्टेंट स्टेप है ये। तो इसको अच्छे से मसलिए ऐसा। और आटा ये हमारा भीग गया है, आप देख सकते हैं एकदम सॉफ्ट या एकदम कड़क नहीं बना है ये। इसको ना हम लोग अभी ढक के रखेंगे करीबन आधी घंटा के लिए। अभी उसका मिश्रण तैयार करेंगे। उसके लिए लिया है मैंने मूंगफली, एक कप मूंगफली लिया है और उसको ना सिम पे अभी हम लोग एक पैन में सेकेंगे उसको। इसके लिए सेकने को एटलीस्ट आपको 10 मिनट तो लगेगा ही, लेकिन ये स्टेप बहुत इम्पॉर्टेंट है और ये बात ज़रूर याद रखिए कि इसको हाई फ्लेम में बिल्कुल आपको सेकना नहीं है। तो सिम पे सिक रहा है तब तक कि हम लोग चार पांच इलायची का कवर निकाल के ना रेडी करके रखेंगे, बाद में ये काम आएगा हमको मिश्रण बनाने के लिए। देखिए ऐसा चार पांच इलायची का कवर निकाल के मैंने रेडी कर दिया है। अभी देखते हैं हम लोग मूंगफली को। मूंगफली सिक रहा है, आप देख सकते हैं उसका कवर अपने आप धीरे धीरे से निकल रहा है। इसको ना एकदम ब्राउन तक के भी नहीं सेकना है, करेक्ट सेकना है आपको। दस मिनट लगेगा।
मूंगफली ही मेन इंग्रेडिएंट है इधर। मूंगफली होता भी बहुत अच्छा है हेल्थ के लिए, हार्ट प्रॉब्लम्स के लिए तो बहुत ही अच्छी है ये, वो भी रोस्टेड मूंगफली। ये देख सकते हैं ये कैसे परफेक्टली अभी सिक गया है। अभी हम लोग क्या करेंगे, मिश्रण बनाने से पहले ना इसको ठंडा करेंगे। ठंडा करने के लिए एक प्लेट में डाल के मैंने रख दिया है। और अभी उसी पैन में ना हम लोग तिल डालेंगे। सफ़ेद तिल लिया है मैंने आधी कप, और एक पैन में ना सिम पे ही इसको भी आप सेक लीजिए। तिल तो बहुत ही अच्छा रहता है स्किन के लिए और हेयर के लिए भी। इसको अच्छे से पैन में सेकेंगे करीबन पाँच मिनट। ये जल्दी सिक जाता है और चटपट आवाज़ भी आती है। और इसके बाद इसको बंद करके इसको भी ना ठंडा करने के लिए हम लोग एक प्लेट में रख देंगे। ये देखिए, अभी जाते हैं मूंगफली के तरफ, देखते हैं कि मूंगफली सिक गया है। तो इसका जो कवर है ना, पहले हाथ से ऐसा निकाल देंगे, या एक आप वाटी ले सकते हैं या कटोरी ले सकते हैं, उससे भी आप ऐसे निकाल सकते हैं। मूंगफली का कवर निकालना बहुत ज़रूरी है, उसी के साथ आप मत मिक्स कीजिए। तो आपको मैं आसान तरीका बताऊंगी मूंगफली का छिलका निकालने का। ये देखिए, इस तरह अगर आप एक स्ट्रेनर में उसको डाल के ना आ, इसे हिला देंगे तो बहुत ही जल्दी उसका कवर निकल जाता है और पूरा यूनिफॉर्म तरीके से आपका मूंगफली सिका हुआ आपको मिलेगा बिना छिलका के। इस तरह बैचेस में आप पूरा मूंगफली का छिलका निकाल दीजिए। कितना करेक्ट सिका है आप देख सकते हैं, एकदम ब्राउन और ये नहीं है, और पूरा छिलका निकल गया है हर एक मूंगफली का। अभी हम इसका मिश्रण तैयार करेंगे। उसके लिए लिया है मैंने तिल जो हमने सेक के रखा था, और उसमें डालेंगे हम लोग इलायची जो मैंने कवर निकाल के रख दी थी। दोनों मिल दोनों को ना मिक्सी करेंगे हम लोग। इसको एकदम बारीक मिक्सी भी मत कीजिए, एकदम पेस्ट जैसे नहीं बनाना है, थोड़ा दरदरा रहेगा ये। या पूरा उसको मिक्स करने के बाद देखिए ऐसा उसको एक बोल में निकाल के रख देंगे। फिर उसी में ना हम मूंगफली को भी मिक्सी करेंगे। ये देखिए मूंगफली है तो इसको भी हम डालेंगे, उसके साथ डालेंगे गुड़। मैंने एक कप मूंगफली के लिए 3/4 कप या तीन चौथाई कप गुड़ लिया है। आप चाहिए तो 1 कप ले सकते हैं, आपको थोड़ा सा मीठा ज़्यादा पसंद है तो आप ले सकते हैं। तो इसको भी ना मिला के हम लोग मिक्सी करेंगे ऐसा पेस्ट, इस तरह दरदरा ही रहेगा ये मिक्सचर। और अगर आपको इधर उधर एक आध दो मूंगफली मिलते हैं ना, उसको आप निकाल दीजिए और सारा मिक्सचर अच्छे से आप पहले मिक्स कर दीजिए। ये मूंगफली, तिल और क्या बोलते हैं, गुड़, सबको अच्छे से मिक्स कर दीजिए। उसके बाद ना एक पैन में थोड़ा सा ही पानी गरम करेंगे, बहुत ज़्यादा पानी नहीं, थोड़ा ही पानी ऐसा बॉईल होते तक के गरम करके ना उसको सिर्फ एक आध टेबल स्पून डालना है आपको, ज़्यादा नहीं। एक आध टेबल स्पून डाल के ना उसको चम्मच से मिक्स कर दीजिए, क्योंकि पानी गर्म रहता है। आप बिना चम्मच के मिक्स करेंगे तो आपकी, आपको चोट लग सकती है, तो आप चम्मच से ही पहले मिक्स कर दीजिए। कई लोग ना ये पोली जो है वो सूखी मिश्रण से भी बनाते हैं बिना पानी डाले हुए, वो भी ठीक है, उस टाइप का भी बनता है। और ये हम लोग जो पानी डालते हैं इससे थोड़ा सा इजी बनता है काम, और कुछ नहीं। तो आप इसको थोड़ा सा पानी डाल के ना अच्छे से नीड करेंगे तो इसका अंदर का मिक्सचर भी रेडी होता है। और आप छोटे-छोटे ऐसे बॉल्स बना के रख सकते हैं ताकि आपको बनाने में आसानी हो, और कुछ नहीं। आप पानी नहीं मिलाना चाहते तो भी ठीक है। देखिए ऐसा बॉल्स बना के मीडियम साइज़ के आप रख सकते हैं रेडी। तो ये ना काम में बहुत आसान होता है बाद में। तो अभी आटे को देखते हैं, आटा रेडी है बिल्कुल। थोड़ा सा और घी डालेंगे और अच्छे से उसको मसलेंगे हम लोग और तीन से चार मिनट उसको नीड करेंगे, क्योंकि अगर ये कवरिंग अच्छा हो तो हमारा पोली बहुत अच्छा बनता है। तो ये बात ज़रूर ध्यान रखिए आप। इसका ना छोटा सा एक पोर्शन लेंगे हम, मीडियम साइज़ का बना रही हूँ मैं, बहुत बड़ा या छोटा वाला नहीं, तो मैंने ना मीडियम साइज़ का ही पोर्शन लिया है। इसको हाथ से ही आप बिल्कुल ऐसा कर दीजिए या बेलन से भी आप थोड़ा छोटा वाला रोल कर सकते हैं, लेकिन हाथ से ही बन जाती है। तो इसके बाद इसके अंदर डालेंगे वो मीडियम बॉल जो हमने बनाया था गुड़ और शेंगा का, या आप ग्राउंडनट जो बोलते हैं मूंगफली, उसका ना मिश्रण का एक गोला उसके अंदर डाल देंगे। और थोड़ा सा ना चावल का आटा लिया है मैंने, आप चाहिए तो maida भी डाल सकते हैं। और इसको अच्छे से हम लोग बेलेंगे। गेहूं का आटा थोड़ा मोटा पड़ता है तो वो नहीं लिया मैंने, तो आप maida या चावल का आटा दोनों ले सकते हैं। चावल का आटा डालने से ना क्रिस्पी बनती है, इसीलिए मैंने चावल का आटा ली हूँ। और इसको अच्छे से हम लोग बेलेंगे। मीडियम साइज़ का बनाया है मैंने, कितना परफेक्ट बनी है ये आप देख सकते हैं। एकदम पतला है छिलका ऊपर का, आपका कवरिंग जो है रोटी का। और इसको ना मीडियम तवे पे आपको सेकना है इस तरह। आप देख सकते हैं कि आपको फ्लिप करना है। अभी एक साइड सिक गया है, दूसरी साइड भी मैंने एक दाना भी तेल नहीं डाली हूँ। इसका वजह ये है कि आप बिना तेल का बनाते हैं तो मिनिमम पंद्रह से बीस दिन आप रख सकते हैं।
और अगर आप तेल लगा के सेकते हैं तो चार पाँच दिन आप यूज़ कर सकते हैं। तो कई लोग बिना तेल के बनाते हैं और ये कई लोग विथ तेल सेक के रखते हैं। ये आपकी चॉइस है, आप दोनों बना सकते हैं। आपको एक और दिखाती हूँ मैं विथ तेल, मतलब तेल में सिका हुआ। ये देखिए मैंने मिश्रण को अंदर डाली, एकदम इजी है ये, और एजेस को मैंने ऐसा सील कर दिया। ये वाला जो पोली है ना, ये कोई भी बना सकता है, इसको कोई एक्सपीरियंस की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि इतनी आसान है ये बनाना, इसका मिश्रण, और सुपर हेल्दी है ये और बहुत ही टेस्टी बनती है। तो इसको आप अभी बेलिए, बिल्कुल हल्के हाथ से, एकदम दबा के नहीं बेलना है, बिल्कुल हल्के हाथ से आपको बेलना है। देखिए इस तरह आप उसको अच्छे से पहले बेल दीजिए, फिर उसको हम सेकेंगे। हर तरह इस तरह बेल दीजिए। ये देखिए बन गया है ये, और इसको भी हम लोग अभी सेकेंगे। याद रखिए एकदम पलटना नहीं है, दो तीन मिनट के बाद इसको हम लोग पलटेंगे। और थोड़ा सा तेल लगाना है क्योंकि ये भी टाइप मैं आपको दिखाना चाहती थी कि ये इस तरह भी बनता है, आप ऐसे भी बना सकते हैं। और हाई फ्लेम पे मत रखिए ताकि वो जलेगा नहीं और अच्छे से सिकेगा। देखिए ये बहुत ही टेस्टी बनती है, इसको बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में भी आप दे सकते हैं या डेजर्ट के रूप में खा सकते हैं बिना चिंता के। और इसको दोनों तरफ अच्छे से सेक दीजिए, क्रिस्पी कवर बनता है इसका। और इसको ना घी के साथ खाते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त लगती है। तो दोस्तों आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए और बताइए मुझे कमेंट सेक्शन में कि आपको कैसा लगा। Thank you so much for watching and please subscribe to my channel.